Assalamu alaikum. Hello, hi everyone. Hope you all are doing great. Thasin here. Welcome to Solution World channel. So आज मैं आप लोगों से Google forms और सर्वे फॉर्म क्रिएट कर कर किस तरीके से हम फ्रीलांसिंग वेबसाइट पर कमाई करने वाले हैं यही डिस्कस करने वाली हूँ। सर्वे फॉर्म कोई बड़ी आउट ऑफ द वर्ल्ड नहीं है क्रिएट करने के लिए, बहुत आसान सा एक तरीक़ा है। एक्चुअली मैं आपको दिखाऊंगी, हमको एक्चुअली रेडीमेड टेम्पलेट मिल जाते हैं, हमको आसान से उसी टेम्पलेट को हम थोड़ा सा एडिट कर कर अपने क्लाइंट्स के पास डिलीवर कर देंगे। सो Fiverr डॉट कॉम पर फ्रीलांसर, ट्रूलांसर गुरु और फाइव अपवर्क ये सारे फ्रीलांसिंग वेबसाइट्स पर लोग इसकी अच्छी कमाई कर रहे हैं। मैं अपने Fiverr डॉट कॉम पर दिखा रही हूँ। अगर आप Fiverr डॉट कॉम पर नए हैं तो ज़रूर मेरे सीरीज़ जाके चेक कीजिए। आपको इधर एक गिग क्रिएट करना पड़ता है, तो आप देख सकते हैं मैंने जब बायर सेक्शन में टाइप किया Google forms, जब मैंने सर्च किया तो मुझे इसमें बहुत ज़्यादा सर्च रिज़ल्ट मिले, जिसमें आप देख सकते हैं लेवल टू सेलर के भी हैं। सो फिफ्टीन थाउजेंड या नाइनटीन थाउजेंड से भी ज़्यादा लोग इधर काम करते हैं। मैंने जब किसी एक सेलर का जब मैंने एक्चुअली विज़िट किया तो आप देख सकते हैं बेसिक थ्री एटी सिक्स का है और स्टैंडर्ड थ्री एटी सिक्स, थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड फिफ्टी सेवन का है और वो दस पेजेस क्रिएट करेंगे और जो प्रीमियम का है फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड का। सो ये सिर्फ चंद मिनट का काम है जो एक्चुअली वो आप आसान से फिल का फॉर्म क्रिएट कर कर आप इधर कमाई कर सकते हैं। सो मैं आपको इन डिटेल बताऊंगी कि एक्चुअली किस तरीके से का से प्लेटफॉर्म में करेंगे और किस तरीके से हाँ आपको सारी चीज़ें इस, इसी वीडियो में मैं गाइड कर दूंगी ताकि आपको क्लियर आइडिया मिल जाएगा। So please stay till the end. Actually अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर मेरे प्लेलिस्ट पर विजिट कीजिए और लर्न कीजिए किस तरीके से हम online में आ, कमाई कर सकते हैं। So right to the point, actually अभी मैं दिखा सकती हूँ आपको, उन्होंने अबाउट दिस गिग में कुछ लिखा हुआ है कि मैंने Google फॉर्म को प्रोफेशनली क्रिएट करूँगी और आ, मैं आपको एक्चुअली अच्छी सपोर्ट करूँगी, ऐसा कुछ लिखा हुआ है। आप भी एक चार से पाँच प्रोफाइल पढ़ लीजिए और उसमें से पॉइंट पिकअप कर लीजिए। आप भी एक अच्छा सा गिग प्रेजेंट कर दीजिए ताकि लोग जब भी आए क्लाइंट्स तो आपका जो प्रोफाइल देखकर, गिग देखकर वो पसंद कर लिए। सो आप रिलेटेड टैग्स जो हैं ज़रूरी रहते हैं। Google फॉर्म दिया हुआ है इन्होंने एक्चुअली, तो आप भी इस तरीके सर्वे फॉर्म दिया हुआ है, इस तरीके के टैग्स देकर आप अच्छी रैंक करवा सकते हैं, अपने टॉप में दिखा सकते हैं क्लाइंट्स को आपका जो प्रोफाइल। जब मैंने टाइप किया सर्वे फॉर्म तो सर्वे फॉर्म Google फॉर्म दो भी एक ही होता है, सर्वे फॉर्म Google फॉर्म में ही क्रिएट करते हैं। सो आप देख सकते हैं कितने लोग हैं। जब मैंने टाइप किया सर्वे फॉर्म तो आप देख सकते हैं उसमें भी लोग सर्व Google फॉर्म्स ही लिखा हुआ है। सो Google फॉर्म में ही हम एक्चुअली इसको क्रिएट करने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं बेसिक में उन्होंने three hundred thousand and three thousand ऐसे कुछ रेंजेस रखा हुआ है एक्चुअली और अट्रैक्टिव गिग है इनकी और इनका जो है टैग लाइन भी इन्होंने दिया हुआ है। तो हम इसको किस तरीके से क्रिएट करेंगे, गूगल ऐप्स में जाकर, अगर ईमेल में भी जाकर आप ये गूगल ऐप्स में जा सकते हैं या इस तरीके से भी जा सकते हैं। सो गूगल ऐप्स में जब आप क्लिक करेंगे तो आपको नीचे फॉर्म्स मिलेगा। सो फॉर्म्स पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके का एक इंटरफेस मिल जाएगा जिस पर एक प्लस सिंबल होगा जो है ब्लैंक। सो आपको शुरू से एक्चुअली आप खुद ही बनाना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अगर आपको एक टेम्पलेट्स रेडीमेड है तो उसको भी आप एडिट कर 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 सकते हैं। तो मैंने एक रेडीमेड टेम्पलेट उठा लिया हुआ है। सो रेडीमेड टेम्पलेट उठाकर मैंने एक्चुअली इसको एडिट कर दूंगी। सो इसमें आप देख सकते हैं एक पार्टी इनविटेशन है। तो इसमें मैंने एक्चुअली ये जो फ़ोटो है, इमेज है, उसको निकाल कर जो मैंने क्लाइंट जो कहा है उसी पिक को लगवा लूँगी। तो एक्चुअली आप देख सकते हैं जो थीम ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर कर इमेज अपलोडेड, ऐसे इस पर जब क्लिक करेंगे आप थीम्स आप खुद ही वो आपको रेकमेंड कर देगा, या नहीं तो आप अपलोड करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, या फ़ोटो गैलरी से भी आप उठा सकते हैं। सो, मैंने एक्चुअली फटाफट आप लोगों को दिखाने के लिए कोई एक जो पिक मैं एक्चुअली सेलेक्ट कर लूँगी ताकि आपको सिर्फ दिखाने के लिए कि आप ये आसानी से इस टेम्पलेट को एडिट कर सकते हैं। सो, मैंने जब आ, क्लिक किया तो आप देख सकते हैं उसका जो इमेज चेंज हो चुका है। अभी चेंज होने के बाद मैं इसका जितने भी कलर्स हैं मैं इसको चेंज करना चाहती हूँ, इसका बैकग्राउंड कलर और इसका जो मैं एक्चुअली एक लाइट पिंक जैसा एक्चुअली मैं एक पेल कलर देना चाहती हूँ अपने बैकग्राउंड को। आप देख सकते हैं बैकग्राउंड कलर पर एक्चुअली एक कलर सेलेक्ट हुआ है और जो पार्टी इनवाइट पर एक लकीर जो लाइन जा रहा है वो रेड पर है। तो इस तरीके से आप जो फॉन्ट भी है, जो फॉन्ट स्टाइल जो कुछ भी आपका क्लाइंट एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो उसी तरीके से आप फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं। सो ये सारी चीज़ें करने के बाद आपको एक्चुअली आपको इस तरीके का एक इंटरफेस मिल जाएगा। वो खुद ही आपको लिखा हुआ है पार्टी इनवाइट। सो अभी मैं इधर लिख दूंगी online सर्वे। अगर आपका क्लाइंट कह रहा है कोई और हेडिंग तो आप वो हेडिंग है इस पर टाइटल पर लिख देंगे। लिखने के बाद नीचे जो है एक डिस्क्रिप्शन, ये किस लिए ये फॉर्म है, ये सर्वे है, तो जो कुछ भी डिस्क्रिप्शन आपके जो क्लाइंट दिए हुए हैं उसको आप कॉपी पेस्ट इधर कर देंगे। बहुत आसान सा काम है, कॉपी पेस्ट का ही काम है, कोई आपको टाइप कर कोई आपको दिक्कत नहीं है। जो कुछ भी उसने भेजा है उसको कॉपी करेंगे, इधर पेस्ट कर देंगे। और करने के बाद आप देख सकते हैं आप सवालात जो शुरू हो गए हैं, आपको ये सवाल पसंद नहीं है तो डिलीट कर सकते हैं, आप नए से भी क्रिएट कर सकते हैं। उन्होंने पूछा what is your name, मैंने डिलीट कर दिया। एक्चुअली मैंने लिखा है सिर्फ नेम और एक्चुअली आप देखो इसमें ऑप्शन है, ये क्या ये नेम शॉर्ट आंसर है या पैराग्राफ है, मल्टीपल चॉइस है, चेक बॉक्स है, ड्रॉप डाउन है या फाइल अपलोड करना चाहते हैं। ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस हैं जिस पर आप एक्चुअली ज़रूर एक्सप्लोर कर कर आप दे सकते हैं। बट नाम हर बार एक्चुअली शॉर्ट आंसर ही रहता है, तो मैंने एक्चुअली शॉर्ट आंसर क्लिक किया। अगर आपको इस प्लस बटन पर क्लिक कर कर और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आप क्रिएट कर सकते हैं इसी तरीके से। सो, मैंने अभी दिया हुआ है इधर ईमेल आईडी। सो, जब मैंने टाइप किया ईमेल आईडी तो आप देख सकते हैं आम, मैंने एक्चुअली वो भी एक शॉर्ट आंसर है तो ऑटोमेटिकली वो सेलेक्ट हो जाएगा। और जो नेम है मैं एक्चुअली उसको रिक्वायर्ड दे दूँगी ताकि हर बंदा जो भी ये सर्वे फॉर्म फिलअप करता है नाम और ईमेल आईडी रिक्वायर्ड ज़रूर देना है एक्चुअली। अगर ये नहीं देंगे तो फॉर्म नहीं सबमिट होगा। तो आप इधर देख सकते हैं एक्चुअली बहुत सारे ऑप्शंस हैं, उसमें ऐड टाइटल डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है। तो अगर कोई डिस्क्रिप्शन देना चाहते हैं इसको तो आप देख सकते हैं, आप उस पर डिस्क्रिप्शन एक नया सेक्शन या उस पर कोई आप कहना चाहते हैं इसके रिलेटेड, ये सवाल के रिलेटेड, तो आप देख सकते हैं। सो, मैंने एक आ, अलग सा एक क्रिएट किया है description, contact details, kindly give us this details so that we can further proceed. So ऐसे कुछ आप लिखकर जो क्लाइंट के एक्सपेक्टेशन हैं, जिस तरीके से चाहते हैं क्लाइंट, उस तरीके से आप ये क्रिएट कर सकते हैं। सो, आप अगर चाहते हैं कोई इमेज तो आप देख सकते हैं गूगल इमेज सर्च के इमेजेस भी ऐड कर सकते हैं या अपलोड भी कर सकते हैं या यूआरएल के तरीके से भी कर सकते हैं। ये इमे, गूगल इमेज के जितने भी जो कुछ भी आप चाहते हैं वो सर्च कर कर आप इस तरीके से लगवा सकते हैं। फ़ोटोज़ या वीडियोज़ भी देख सकते हैं आप के फ़ोटो किस तरीके से वो ऑटोमेटिकली आ गई है। अगर आपको कोई वीडियो अपलोड करना है तो वीडियो का सिंबल आप देख सक रहे हैं एक्चुअली, तो उस पर क्लिक कर कर आप वीडियो भी ऐड कर सकते हैं। सो नेक्स्ट जो इक्वल टू सिंबल है वो जो है हमको सेक्शन क्रिएट करने में मदद करेगा। अगर मुझे सेक्शन क्रिएट करना है आ, तो उस पर जब मैं क्लिक करूँगी तो मुझे आप देख सकते हैं सेक्शन टू ऑफ टू। सो अलग से सेक्शन क्रिएट हो गया है। फॉर एग्जांपल कोई एग्जामिनेशन है, फिज़िक्स अलग, chemistry, mathematics. So section wise आपको रखना है तो सेक्शन भी आप कर सकते हैं अलग से अपने क्लाइंट से डिस्कस करने के बाद किस तरीके से क्या आपको सेक्शन वाइज चाहिए ये सारे इन्फॉर्मेशन। सो जब मैंने क्लिक किया सेंड पर तो मुझे एक्चुअली आप ये सारे फॉर्म एडिट करने के बाद आपको सिर्फ एक्चुअली जो लिंक पर क्लिक कर कर इस लिंक को आप शॉर्टन कर दीजिए क्योंकि लेंथी है। अभी इसको कॉपी कर कर कस्टमर के पास, क्लाइंट के पास दे दीजिए, वो अपने कस्टमर्स को सेंड कर कर वो सर्वे ले लेगा। सो, मैंने एक्चुअली जब इस लिंक को एक्चुअली एक न्यू टैब पर जब मैंने ओपन किया तो आप देख सकते हैं कोई बंदा कोई कस्टमर एक्चुअली अगर आपका क्लाइंट किसी को ये भेजकर इसका जो आ, जो सर्वे ले रहा है तो उसको उस बंदे को इस तरीके का एक इंटरफेस मिलेगा। तो मुझे इधर मेरा नाम देना है, ईमेल आईडी देना है जो रिक्वायर्ड है। सो, मैंने दोनों चीज़ देने के बाद मैं एक्चुअली सिर्फ ऐसे ही नेक्स्ट नेक्स्ट पर क्लिक कर कर मैं इसको सबमिट कर दूँगी, सारा फॉर्म नहीं भरूँगी। सो, आपको सिर्फ दिखाने के लिए कि किस तरीके से रिस्पॉन्स हमको आ, मिलता है और कहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से स्प्रेडशीट में आप खुद ही वो सब इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर लेगा। सो, ये हमको सिर्फ एक्चुअली उस लिंक को अपने जो कस्टमर्स क्लाइंट के पास दे देना है। सो, मैं ये एक्स्ट्रा दिख, दिखाने वाली हूँ, आप देख सकते हैं मैंने एक्चुअली ये जो है can you attend, yes I will be there, ये कुछ सवालात हैं जो रिक्वायर्ड थे ऑटोमेटिकली वो जो टेम्पलेट में तो वही दिखा रहा है। तो मैंने जैसे सबमिट कर चुकी हूँ, thank you for responding. So ऐसा कुछ मुझे मैसेज आ जाएगा। तो ये आने के बाद मुझे आपको अपने जो जिस जिस जगह मैंने क्रिएट किया तो मैं अभी दिखा सकती हूँ। इधर रेस्पॉन्स में एक बंदा रेस्पॉन्स कर चुके हैं, तो मैं अभी देखती हूँ को किसने मुझे रेस्पॉन्स किया है। तो आप देख सकते हैं तासिन और उसका ईमेल आईडी। सो इस तरीके से आपको जितने भी लोग सर्वे किए हुए हैं, जितने भी लोग इसमें डिटेल्स ऐड किए हुए हैं, जब मैंने स्प्रेडशीट सिंबल पर क्लिक किया क्रिएट न्यू स्प्रेडशीट, सो ये ऑटोमेटिकली स्प्रेडशीट पर एक्चुअली इस तरीके का एक Google sheet आप खुद एक्चुअली खुद क्रिएट कर कर हमको इस तरीके का डेटा दे देगा। हमको कोई शीट में मैनुअली एंटर करने की ज़रूरत नहीं है, तो वो ऑटोमेटिकली इस तरीके का एक डेटा दे देगा। सो, यही जो है हमारा जो काम रहेगा, सिर्फ हम उस लिंक को उनके पास दे देंगे। अगर वो कोई और कोलैबोरेटर्स या फोर टू फाइव टीचर्स इसका करेक्शन करने वाले हैं या फोर टू फाइव टीचर्स या और कोई बंदे हैं जिसको ऐड करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं थ्री डॉट्स है, सो उस पर क्लिक कर कर ऐड कोलैबोरेटर्स पर जाकर आप एक्चुअली किसी को और किसी को राइट देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। मैंने एक ईमेल आईडी खुद का दिया हुआ है और एक्चुअली मैंने एडिटर पर है तो आप वो देख सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। तो मैंने एक्चुअली उसको सेंड पर क्लिक करने करने के बाद उनको भी ये जो है जिस ईमेल आईडी पर मैंने भेजा वो भी इसमें ऐड हो जाएंगे। सो, वो भी एक मेंबर हो जाएंगे Google form के ये जो शीट ये फॉर्म में। सो, वो खुद भी स्प्रेडशीट ये सारी चीज़ें मैनेज कर सकते हैं। जो जितने भी कोलैबोरेटर्स ऐड करना जो आपके क्लाइंट के पास पूछ कर आप ऐड कर सकते हैं। सो, आप वो सेंड करने के बाद वो खुद भी एक जिस तरीके से रेस्पॉन्स, ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। अगर सच में आप कुछ सीखे हैं इस चैनल से और आपको पसंद आया तो ज़रूर लाइक बटन पर दबाइए और सब्सक्राइब कीजिए और अपने सोशल मीडिया पर ऐड कीजिए। सो आप ऐड कोलैबोरेटर्स पर क्लिक कर कर आप जितना चाहे लोगों को ऐड कर सकते हैं। सो इस तरीके से आप अच्छी कमाई कर सकते हैं Google form में। अगर कोई डाउट है तो ज़रूर पूछिए। और मैंने Google form का एक सेपरेट वीडियो भी बनाया हुआ है, वो भी मैंने दिया हुआ है अपने बिलो डिस्क्रिप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो ज़रूर वॉच कीजिए और शेयर कीजिए अपने सारे सोशल मीडिया लिंक्स पे ताकि मुझे सब्सक्राइबर्स मिले और आप भी सीखिए, दूसरों तक भी पहुंचाए। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।